दोस्तों, आज हम पढ़ रहे हैं कक्षा 11 के विश्व इतिहास विषय का अध्याय 10 जिसका नाम है और मूल निवासियों का विस्थापन। दोस्तों, इसका पहला भाग हम पढ़ चुके हैं और आज के भाग में हम बात करेंगे यूरोपीय साम्राज्यवाद के बारे में। यहाँ जो यूरोपीय साम्राज्यवाद फैला, विशेषकर हम बात करेंगे कि जो दो महाद्वीप हमारे पास हैं, यानी कि हम बात करेंगे उत्तरी अमेरिका महाद्वीप और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, इस वहाँ पर यूरोपीय साम्राज्यवाद की प्रकृति किस तरह की थी, वो किस तरह से वहाँ पर फैला था, उसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। दोस्तों, पिछले भाग में हम क्या पढ़ चुके हैं बता दें एक बार आपको। पिछला जो भाग था इस अध्याय का, यानी भाग एक, उसमें हमने आपको पृष्ठभूमि के बारे में जानकारी दी थी। इस पूरे अध्याय की पृष्ठभूमि का मतलब हम इस अध्याय में किन किन चीज़ों का अध्ययन करने जा रहे हैं उसके बारे में आपको बताया था, और ये किस आधार पर ये अध्याय रचा गया है, अध्याय खड़ा है किस आधार पर, उसके बारे में हमने बात की थी। इसके अलावा आपको हमने एक निरंतरता प्रस्तुत की थी। जो पिछला अध्याय है उस अध्याय को इस अध्याय में बांधने के लिए आपको एक निरंतरता भी हमने दी थी कि किस प्रकार जो इतिहास है वो एक धारा के समान बह रहा है और उसमें ये जो अगले जो अगला जो प्रश्न है वो किस तरह से शामिल किया गया है। तो ये हमने बात की थी पिछले भाग के अंदर। अब दोस्तों आज के भाग में हम इसके यूरोपीय साम्राज्यवाद की बात करते हैं। <clears throat> अगर हम बात करें दोस्तों कि सत्रहवीं सदी, हमने जैसे पिछले अध्याय में भी आप पिछले भाग में भी आपको बताया था कि ये सत्रहवीं सदी का अगर दौर हम देखें दोस्तों, तो वो जो दौर था वो मुख्य रूप से यूरोपीय साम्राज्यवाद की अगर बात करें तो उसमें मुख्य रूप से दो देशों की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका थी। एक तो था स्पेन और दूसरा था पुर्तगाल। तो स्पेन और पुर्तगाल के नेतृत्व में साम्राज्यवाद की शुरुआत हुई थी, जिसे हमने भौगोलिक खोजें नाम दिया था। अगर आपको पता है, हमने अध्याय जब आठ पढ़ा था तो भौगोलिक खोजें, भौगोलिक खोजों का हमने उसे नाम दिया था। और जो भौगोलिक खोजें हुई थी पंद्रहवीं शताब्दी से लेकर सत्रहवीं शताब्दी के बीच, उन भौगोलिक खोजों का नेतृत्व किया था स्पेन और पुर्तगाल ने। और उन्होंने ही इस इस अवधि में, मुख्य सत्रहवीं शताब्दी तक इस अवधि में पूरी तरह से दुनिया पर अपना साम्राज्य स्थापित किया, किया था और उन्हें बड़ी मात्रा में इसका लाभ भी हुआ था। तो अमेरिका महाद्वीप में हमने देखा था कि किस प्रकार उन्होंने नई दुनिया की खोज की, अटलांटिक महासागर को उन्होंने पार किया और पूर्व के लिए पश्चिम से रास्ते उन्होंने खोजे। तो यहाँ तक पूरी तरह से दुनिया पर उनका आधिपत्य दिखाई देता है, पूरी तरह से पूरी दुनिया को प्रभावित करते हुए हमें दिखाई देते हैं ये दोनों देश। लेकिन जैसे ही सत्रहवीं शताब्दी समाप्त होती है तो अठारहवीं शताब्दी की शुरुआत के साथ ही दोस्तों, अठारहवीं शताब्दी जब शुरू होती है उसके साथ ही इन दोनों देशों का जो सूर्य है वो अस्त हो जाता है। यानी ये जो देश हैं अपनी जो आभा है उसे खो देते हैं, अपने प्रभाव को खो देते हैं दुनिया में, और इनकी जगह कुछ नए देश आते हैं, इनकी जगह कुछ नए यूरोपीय देश इनकी जगह लेते हैं और उनके प्रतिद्वंदी के रूप में उभरते हैं। उन देशों की अगर हम बात करें तो उन देशों में शामिल है मुख्य रूप से इंग्लैंड, फ्रांस, हॉलैंड आदि देश जो थे वो एक नई दौड़ में शामिल होते हैं उपनिवेशवाद की और साम्राज्यवाद की। और हम देखते हैं कि यहाँ से एक उपनिवेशवाद जो है, साम्राज्यवाद जो यूरोपीय जो साम्राज्यवाद है, वो पूरी दुनिया में फैल जाता है और दुनिया का शायद ही ऐसा कोई देश बचता होगा जिसको इन्होंने, जहाँ पर इन्होंने अपना साम्राज्य स्थापित नहीं किया था। हो सकता है कुछ देश बचे हों, लेकिन अधिकांश दुनिया के अधिकांश भाग पर, हमारा जो पृथ्वी, जो ये पृथ्वी है उसके अधिकांश भाग पर उन्होंने अधिकार कर लिया था। और एक समय तो दोस्तों कहा जाता था, विशेषकर ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी उसके बारे में कहा जाता था कि उसका सूर्य कभी अस्त नहीं होता। तो ऐसे ऐसे वाक्यांश जो है हमें सुनने को मिलते हैं। तो आप कल्पना कर सकते हैं, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस प्रकार से यूरोपीय साम्राज्यवाद पूरी दुनिया में फैला हुआ था। तो उन्होंने किस तरह से पूरी अमेरिका, अफ्रीका, एशिया सब महाद्वीपों में, और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की अगर हम बात करेंगे इस अध्याय में <coughs> सॉरी, तो किस प्रकार उन्होंने पूरा अपना साम्राज्यवाद स्थापित कर लिया था। तो नए राष्ट्रों की बात हम यहाँ अगर इस अध्याय में देखेंगे तो यहाँ विशेषकर हम इंग्लैंड की बात करेंगे, फ्रांस की बात करेंगे और उनके साम्राज्यवाद की बात करेंगे, उनके उपनिवेशवाद की यहाँ हम बात करेंगे। अब यहाँ ये महत्वपूर्ण जो हमारा टॉपिक है यूरोपीय साम्राज्यवाद, उसमें हम ये देख रहे हैं कि इनकी प्रकृति क्या रही, आखिर उपनिवेशों की प्रकृति क्या थी। जब ये यूरोपीय देश आए तो इन्होंने किस प्रकार से इन यहाँ जो नए देश थे या महाद्वीप थे, किस प्र, किस प्रकार के उपनिवेशों की स्थापना की, या फिर किस प्रकार की शासन व्यवस्था का इस्तेमाल किया, या किस प्रकार के जो तरीके थे उन्होंने अपने साम्राज्यवाद के लिए अपनाए। अगर हम देखें दक्षिण एशिया की बात करें, जिसमें मुख्य रूप से भारत शामिल है, दक्षिण एशिया की अगर हम बात करें तो यहाँ पर यूरोपीय साम्राज्यवाद की एक अलग दृष्टि हमें देखने को मिलती है। उन्होंने यहाँ पर मुख्य रूप से राजनीतिक सत्ता की स्थापना करने का प्रयास किया। यहाँ इन्होंने क्या किया, यहाँ के जो राजे रजवाड़े थे उस समय हम देखते हैं कि 18वीं शताब्दी में जब मुगल साम्राज्य का अंत हो जाता है, 18वीं शताब्दी की शुरुआत में औरंगजेब की मृत्यु के बाद विशेषकर भारत में मुगल साम्राज्य समाप्त हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है यूँ कह सकते हैं, तो वहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी ने उस जगह को, उस जगह की वो पूर्ति करती है, जो शून्य हो जाता है, राजनीतिक शून्य, उसकी जो पूर्ति है वो कौन कर रहे हैं, वो ब्रिटिश करते हैं। और वहाँ के जो मूल रूप से जो राजे रजवाड़े थे, जो स्थानीय स्थानीय शासक थे, वो काफ़ी कमज़ोर हो सकते हो चुके थे, कई टुकड़ों में वो बटे हुए थे। उनको किस तरह से उन्होंने वहाँ पराजित किया और अपनी महत्वाकांक्षी नीतियों से वहाँ भारत में एक राजनीतिक सत्ता स्थापित करके उसे अपना उपनिवेश बनाया। तो दक्षिण एशिया की अगर हम बात करें तो अलग नीति यहाँ उन्होंने इस्तेमाल की है। जबकि अगर अफ्रीका की अगर हम बात करें, विशेषकर अगर हम दक्षिण अफ्रीका को छोड़ दें तो अफ्रीका महाद्वीप में मुख्य रूप से जो यूरोपीय लोग जब वहाँ गए तो उन्होंने केवल वहाँ पर क्या किया, जो तटीय इलाके थे, जो समुद्र के जो किनारे वाले जो इलाके थे, वहीं उन्होंने शुरुआत में अपने साम्राज्यवाद की स्थापना की, अपने उपनिवेश स्थापित किए। और बहुत ही बाद की शताब्दियों में जाकर, लगभग हम देखते हैं कि 19वीं शताब्दी के बाद, 19वीं शताब्दी के कुछ अंतिम समय में जाकर वो उन महाद्वीपों के जो आंतरिक भाग थे वहाँ में, उसमें वो पहुँचने का प्रयास उन्होंने किया था। तो शुरुआत में उन्होंने कोशिश की कि वो जो समुद्री इलाके थे वहीं पर वो रहे। इस प्रकार हम समुद्र तटीय, तो अलग अलग तरह का व्यापार, अलग अलग तरह की प्रकृति हमें यहाँ पर देखने को मिलती है यूरोपीय साम्राज्यवाद की। <clears throat> अब बात करें कि सेटलर किसे कहा जाता है। सेटलर्स क्या होते हैं दोस्तों? जो यूरोपीय प्रवासियों के लिए प्रयुक्त शब्द है दोस्तों। ये सेटलर का मतलब होता है जो यूरोपीय प्रवासी जब दूसरे देशों में गए, जैसे हम अफ्रीका की बात करें, अमेरिका महाद्वीप की बात करें, एशिया महाद्वीप, तो जब वहाँ जाकर वो लोग बसे तो यूरोपीय लोगों द्वारा जो अपने लिए इस्तेमाल किया गया, जो प्रवासी थे यूरोपीय प्रवासी, उन्हें कहा गया सेटलर्स कहा गया, याद रखिएगा। अब देखते हैं दोस्तों, एक बार आपको बता दें कि नई दुनिया के देशों को यूरोपवासियों द्वारा दिए गए नाम। जो नई दुनिया का मतलब, जो नई दुनिया का अर्थ ये था कि यूरोप के अलावा जो अन्य देश थे, यूरोपीय महाद्वीप को पुरानी दुनिया कहा गया, या फिर यूं कह सकते हैं यूरोपीय महाद्वीप या एशिया महाद्वीप के जो जितने भी देश थे जो उन्हें पुरानी दुनिया कहा गया। लेकिन इसके अलावा जब हम बात करेंगे अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, ये सब के सब क्या कहलाए, एक तरह से यूरोप वासियों के लिए नए थे, तो इन्हें उन्होंने नई दुनिया कहा। और हमने देखा था कि नई दुनिया की खोज पूरे आठवें अध्याय में इस बारे में हमने विस्तार से अध्ययन किया था कि किस प्रकार से नई दुनिया की खोज की गई थी। भौगोलिक खोजों के दौरान आपने देखा था कि नई दुनिया की खोज किस प्रकार क्रिस्टोफर कोलंबस पहली बार पहुंचे और स्पेन और पुर्तगाल ने कितनी महत्वपूर्ण भूमिका वहां पर निभाई थी। तो बहरहाल हम ये बात कर रहे हैं नई दुनिया के देशों के बारे में जो यूरोपवासियों द्वारा कुछ नाम दिए गए उनके ऊपर हम एक बार नजर डालते हैं। सबसे पहले हम बात करें अमेरिका। जो अमेरिका नाम है वो किस तरह से दिया गया दोस्तों, देखिए ये पहली बार जो यात्री थे अमेरिगो वेस्पुकी, अमेरिगो वेस्पुकी जो थे उनके नाम के आधार पर अमेरिका महाद्वीप का नाम रखा गया था। क्योंकि दोस्तों ऐसा माना जाता है कि हालांकि अमेरिका महाद्वीप की जो खोज की थी वो क्रिस्टोफर कोलंबस ने की थी, या खोज कहने पर आज के इतिहासकार सही नहीं मानते शब्द को, तो हम कह सकते हैं कि यूरोपीय देशों की तरफ से वहां पहली बार जो खोज यात्रा की गई थी और पहली बार जिस यूरोपीय व्यक्ति ने कदम रखा था वो थे क्रिस्टोफर कोलंबस। यानी हम ये कह सकते हैं कि क्रिस्टोफर कोलंबस पहले व्यक्ति थे जो कि अमेरिका महाद्वीप पहुंचे, लेकिन उनके नाम पर इसका नामकरण नहीं किया गया है, उन, बल्कि अमेरिगो वेस्पुकी जो थे एक नए यात्री थे, उनके नाम पर इस महाद्वीप का नामकरण किया गया। और इसकी वजह ये बताई जाती है कि पहली बार ये अमेरिगो वेस्पुकी जो थे इन्होंने ही इसके विस्तार के बारे में दुनिया को बताया। इस महाद्वीप का जो विस्तार था, इस महाद्वीप का जो फैलाव था, विस्तार जो था, उसके बारे में पहली बार दुनिया के सामने अमेरिक अमेरिको जो अमेरिगो वेस्पुकी थे उन्होंने अपनी यात्रा वृत्तांत में इसके बारे में दुनिया को बताया, इसीलिए उनको नाम के आधार पर इस महाद्वीप का नाम रखा गया है। अब हम बात करें कनाडा का जो नामकरण है वो किस तरह से किया गया है। तो कनाडा महाद्वीप की अगर बात करें तो कनाटा से निकला हुआ शब्द है एक तरह से, ये याद रखिए ये शब्द जो है किस कहां से निकला, कनाटा, और उसका अर्थ होता है गांव। विशेषकर यहाँ की यूरो इरोक्यूस की जो भाषा है उसके अनुसार, यूरो इरोक्यूस जो भाषा है उसके अनुसार कनाटा का मतलब होता है गांव। तो इस आधार पर कनाटा शब्द से ही कनाडा शब्द बाद में बना। 1535 में खोजी जो एक खोजी व्यक्ति जाक कार्टियर को मिली जानकारी के मुताबिक ये नामकरण किया गया है। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि कनाडा का नामकरण किस प्रकार से हुआ। अब हम बात करें ऑस्ट्रेलिया की। ऑस्ट्रेलिया का नामकरण किस तरह से किया गया, तो ये महान दक्षिणी सागर, हम देखते हैं तो जो पूरी दुनिया का जो महासागरों में कई दुनिया बटी, पूरी दुनिया बटी हुई, तो दक्षिण महासागर जो है वहां पर आपको ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के जो द्वीप है या ये जो महाद्वीप है वहां आपको मिलेगा। तो महान दक्षिण महासागर में स्थित भूमि के लिए सोलहवीं सदी में ये प्रयुक्त नाम था। सोलहवीं सदी में एक नाम प्रयुक्त किया जाता था इसके लिए, याद रखिएगा। लातिनी में इसे कहते हैं दक्षिण को ऑस्ट्रेल कहा जाता है। ऑस्ट्रेल शब्द जो है उसका अर्थ होता है दक्षिण। तो क्योंकि ऑस्ट्रेलिया जो महाद्वीप है ये दक्षिण महासागर के आसपास फैला, दक्षिण महासागर के आसपास फैला हुआ था, तो इसी का नाम इस वजह से ऑस्ट्रल कर दिया गया। ऑस्ट्रेल से, ऑस्ट्रल से बाद में ये ऑस्ट्रेलिया बन गया। तो इस प्रकार ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का नामकरण हुआ क्योंकि वो दक्षिण महासागर के आसपास फैला हुआ है। इसके बाद हम बात करें न्यूजीलैंड की। अगर हम न्यूजीलैंड की बात करें तो ये हॉलैंड के तासमान द्वारा दिया गया नाम है। हॉलैंड के यात्री तासमान जो थे उनके द्वारा ये नाम इनको दिया गया है न्यूजीलैंड को, जिसने सबसे पहले 1642 ईस्वी में इन टापुओं को देखा था। सबसे पहले उन्हीं ने इन टापुओं को, न्यूजीलैंड के जो टापू थे उनको देखा था। और ये डच भाषा का जो शब्द है, याद रखिएगा, हॉलैंड के जो निवासी डच होते हैं, और डच भाषा का शब्द जो है समुद्र को हम कहते हैं। डच भाषा के में समुद्र को जी कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? जी। तो न्यूजीलैंड यानी नए समुद्र की भूमि, न्यू जी, जी जो शब्द है उसका अर्थ होता है समुद्र। जी जो शब्द है उसका अर्थ है समुद्र। तो न्यूजीलैंड मतलब नए समुद्र की भूमि, तो इस आधार पर न्यूजीलैंड को नामकरण किया गया है। अगर हम ज्योग्राफिकल डिक्शनरी की अगर बात करें तो वहां पर अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के ऐसे सौ से ज़्यादा स्थान, स्थानों के नाम की सूची दी गई है जो न्यू से शुरू होते हैं। तो इस प्रकार हमने यहाँ ये देखा कि हम जो अध्ययन करेंगे इस भाग में मूल निवासियों का विस्थापन, और इसमें हमारा जो ध्यान है मुख्य रूप से अमेरिका महाद्वीप पर रहेगा, जिसमें हम अमेरिका की बात करेंगे और कनाडा के दे, दोनों देशों की बात करेंगे। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के देशों की हम बात करेंगे। इसीलिए आपको बताया गया है कि किस प्रकार इन देशों का नामकरण आखिर किया, ये तो आपको जरूर पता होना चाहिए कि इन देशों का नामकरण आखिर किस प्रकार से किया गया है। तो दोस्तों आज के इस भाग में हमने ये देखा कि किस प्रकार यूरोपीय साम्राज्यवाद इन देशों में, इन महाद्वीपों में या दुनिया के अन्य महाद्वीपों में स्थापित हुआ और वहां पर किस प्रकार से जो नए प्रतिद्वंदी आए, स्पेन और पुर्तगाल के नए प्रतिद्वंदी 18वीं शताब्दी में हमें देखने को मिलते हैं। और ये जब उपनिवेश स्थापित हुए इन दूसरे महाद्वीपों में या पूरी दुनिया के अन्य महाद्वीपों में, तो उनका क्या प्रकृति, उनकी प्रकृति क्या था, उनका स्वरूप किस तरीके का था, उन्होंने हर महाद्वीप के लिए उन्होंने अलग-अलग तरह का साम्राज्यवादी सोच उन्होंने अपनाई थी। तो इसके अलावा हमने कुछ प्रमुख नामकरणों के बारे में भी अध्ययन किया कि किस आधार पर इनके नामकरण किए गए हैं। तो दोस्तों इस अध्याय में आज के लिए इतना ही। आगे के अध्याय में हम बात करेंगे यहाँ के जो मूल निवासी, विशेषकर हमारा, हमारा ध्यान जो है अमेरिका महाद्वीप में किस प्रकार औपनिवेशिक साम्राज्य की स्थापना होती, वहाँ के मूल निवासी थे, उनके बारे में हम अध्ययन करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।